hello friends, मेरे रोज़ ग्लो चैनल में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और अपना बहुत बहुत ध्यान रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक अमेजिंग सा पैक शेयर करने जा रही हूँ। गर्मी के मौसम में चाहे टैनिंग हो, चाहे हमारी स्किन की और कितनी भी समस्याएँ हों, हम क्रीम से ज़्यादा पैक्स का यूज़ करना पसंद करते हैं क्योंकि बड़ी आसानी से हम इन्हें बना भी लेते हैं और यूज़ भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आज जो पैक मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो आपकी स्किन पे वाइटनिंग लाएगा, आपके एक्ने पिंपल्स की समस्या को फिनिश कर देगा। बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स हैं या स्किन पे बहुत ज़्यादा टैनिंग है तो उस समस्या को भी ये पैक पूरी तरीके से फिनिश करने वाला है। एक्ने पिंपल्स वाले भी इस पैक का इस्तेमाल बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे वीडियो में देखते हैं कि किस तरीके से मैंने ये पैक बनाया है, क्या क्या यूज़ किए, सारी चीज़ें मैं आगे आपके साथ वीडियो में शेयर कर। अब फ्रेंड्स देखिए, इस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक बड़ा चम्मच भर के ओट्स पाउडर। ओट्स को आप मिक्सी में डाल लीजिए और उसका इस तरीके से पाउडर तैयार कर लीजिए। साथ में हमें लेना है एक टीस्पून सैंडलवुड पाउडर, एक बड़ा चम्मच भर के दही, दही खट्टा लीजिएगा विदाउट पानी वाला। साथ में हम इसमें ऐड कर रहे हैं कस्तूरी हल्दी, दो पिंच कस्तूरी हल्दी आपको इसमें ऐड करनी है। और सबसे लास्ट में जो हम ऐड करेंगे इसमें वो है रोज़ वाटर। साथ में हम इसमें आधे नींबू का रस भी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स देखिए, नींबू हर एक की स्किन को सूट नहीं करता। अगर आपकी स्किन को नींबू सूट नहीं करता तो आप नींबू को स्किप भी कर सकते हैं, पर यकीन जानिए नींबू डालने से आपका ये पैक बहुत कमाल का बन जाएगा। और सबसे लास्ट में हमने यहाँ पे एक चम्मच रोज़ वाटर ऐड किया है। इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। ओट्स हमारी स्किन को हाइड्रेट करते हैं, एक्ने पिंपल्स वाली स्किन के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। साथ ही साथ आप ये देखिए कि ओट्स का पैक आप वीक में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को नुकसान नहीं देता, उल्टा आपकी स्किन पे बहुत वाइटनिंग देता है, बहुत ब्यूटीफुली आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है। तो यहाँ पे देखिए, मैं अपने पूरे फेस पे इस पैक को लगा रही हूँ। फेस के साथ साथ आप इसको गर्दन पे, हाथों पे, कोहनियों पे, सभी जगहों पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ देखिए, मैं हाथों पे भी आपको लगा के दिखा रही हूँ अच्छे से। और अच्छे से लगाने के बाद आप इसको सेमी ड्राई होने के लिए छोड़िएगा, पूरा ड्राई मत करिएगा, अदरवाइज़ ये आपकी स्किन के साथ चिपक जाएगा। तो ये देखिए, हल्का ड्राई हो चुका है यहाँ पे। अब मैं आपको यहाँ पे एक गीले टॉवल से इसको वाइप आउट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, स्किन कितनी क्लीन हो गई है।
बहुत अच्छे से स्किन इससे क्लीन हो जाती है। और फ्रेंड्स देखिए, जो घरेलू पैक हम लोग बनाते हैं ना, homemadepack की सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये किसी भी तरीके से हमारी स्किन को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। हमारी स्किन को ब्यूटीफुल भी करते हैं विदाउट एनी हार्म। तो ये देखिए, हमने पूरी स्किन को मैं यहाँ पे आपको अपनी वाइप आउट करके दिखा रही हूँ अच्छे से। और यहाँ वॉश करने के बाद आप रिजल्ट्स खुद देख सकते हैं, मेरे गालों पे कितनी अच्छी शाइन है।
देखा आपने कितनी आसानी से ये पैक तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, ओट्स जो हैं वो बहुत अच्छा सोर्स है एंटीऑक्सीडेंट्स का। हमारी स्किन को डीपली क्लेंस करने के साथ साथ हमारी स्किन पे एक वाइटनिंग इफेक्ट देते हैं। हमारी स्किन के डार्क स्पॉट्स और बहुत सारी समस्याओं को फिनिश करने में हेल्प करते हैं। साथ ही साथ हमने इसमें और जितने बाकी इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं वो सब आपकी स्किन पे मैजिक करने वाले हैं, आपकी स्किन ब्यूटीफुली ग्लो करने वाली है और आप इस पैक को वीक में दो बार यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो लगी होगी आप लोगों को बहुत बहुत अच्छी, और ये बढ़िया सा पैक आप अपने घर में बनाएंगे, यूज़ करेंगे, साथ ही साथ करेंगे अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। Take care, bye bye.